मैं हूँ शिर्पी और मेरे खीचर में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेका हूँ एक जटपर्स से बनने वाली रेसिपी जो बारिस के मौसम में जल्दी से बना के खा सकते हो बीना जंजट के खाने में बहुत ही स्वाधिस्ट लगती है चली जल्दी से शुरू कर यहां मैंने एक पैन लिया है इसमें हम एक चोथाई चमच जीरा डालेंगे क्यूमन सीट्स अब इसमें हम दो से तीन चोटे चमच तेल डालेंगे वेजिटेबल ओल मैं यूज करें हो अब जीरी को अच्छी तरह से फूटने देंगे उसके बाद हम इसमें वेजिटेबल दालेंगे मैंने यहां सिम्मला मिर्च लिये बारी कटीवे सिम्मला मिर्च साथ में बारी कटीवे प्याज और बारी कटीवे गाजर इसकी क्वांटिटी अब बरहावी सकते हो इन सबी को अच्छी तरह से एक से दो मिनट के लिए भूल लें अब इसमें हम एक चोथाई च चमच गरम मसाला और एक चोथाई चमच काली मिर्च का पॉडर डालेंगे इन्हें अच्छी तरह से मिलाएंगे गैस का फ्लेम लो रखेंगे नहीं तो हमारे मसाले जल सकते हैं अब इसमें हम बारिक वाली सूजी डालेंगे यह एक कटोरी से कम सूजी है इसे भी अच्छी त वाली डालेंगे और इससे च्छी तरह से मिक्स करेंगे गैस एक फ्लेम यहाँ पर हमिए रख देंगे और इससे च्छी तरह से और इस publisher करें यहां मैंने मैदा लिया है आप चाहो तो यहां पर आठा भी ले सकते हो अब इसमें हम स्वाधनों सा नमक डालेंगे इस मैदे में और साथ में यहां पर पानी डाल के इसका गूल बना लेंगे और दूसरी तरफ मैंने यहां मसाला उट्स लिया है जिसे मैंने मिक्सर ग्रैंडर में हलका सा दरदरा ग्रैंड कर लिया है यह देखे इतना पतला हमें गोल चाहिए दूसरी तरफ ये mixer हलका ठंडा हो गया है अब इसे हम हथेलियों के सहायता से अच्छी तरह से मस लेंगे और इसका एक डो तयार कर लेंगे इस तरह से मसल के इसे हमें पूरी तरह ठंडा नहीं होने देना है नहीं तो हमारे rolls नहीं बन पाएंगे सूजी के cutlet इस तरह से हम इसे गोल का shape देंगे और सभी को इस तरह से divide कर देंगे ये खाने में बहुत ही tasty लगती है आप इसे जरू ट्राइए करें और बहुत ही जट अब यह सूजी के जो मैंने cutlet बनाया है अब इसे मैदे में डिप करेंगे और इस तरह से हम ओट से cover कर देंगे और जो extra एक्स्ट्रा ओट से उसे हम अच्छी तरह से हतीरियों के सहता से इसे हम निकाल देंगे ने तो यह जब हम इसे fry करेंगे तो यह ओट जाके तेल में निकल सकते हैं बागी कभी इसी तरह हम बना लेंगे आप चाहोतो ओट के इसे क्रिस्पी होने तक फ्राइ कर लें यह देखिए हमारे सूजी के कटलेट ओट्स वाले बिल्कुल बनकर तयार है और यह बहुत ही क्रिस्पी है बाहर से और अंदर से सॉफ्ट है इसलिए मैं इसे चाकु से काट रही हूं ताकि आपको दिखा सको और यह बहुत ही गरम करें फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट एपिसोड में एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू